घर का निर्माण हो चुका है या आपने बनाया हुआ फ्लैट कोई लिया है या फिर आपने कोई पुराना मकान खरीदा है और उसे रिनोवेट करके अब आप उसमें गृह प्रवेश करने जा रहे हैं। मन में कई प्रकार की शंकाएं हैं, कई प्रकार की आशंकाएं हैं, हमारा द्वार सही है नहीं है, या फिर हमारी दिशा सही है घर की या नहीं है, या फिर इसमें किस प्रकार के वास्तु दोष हैं, टॉयलेट बाथरूम गलत बने हुए हैं, या फिर और सीढ़ियां सही रूप में नहीं है, किचन सही जगह नहीं है, आपका मंदिर सही नहीं है, तो अब क्या करना चाहिए? तोड़ने का ऑप्शन हमारे पास बचता है, लोग तोड़वाते हैं, लेकिन क्या तोड़ना ही समाधान है? नहीं। वास्तु का मतलब कोई तोड़ना नहीं होता है, वास्तु का मतलब वास्तु समाधान है, और समस्याएं हैं तो समाधान भी है। हमारे यहाँ हमेशा से वैदिक परंपराओं में वैदिक उपायों को ही श्रेष्ठतम बताया गया है, यानी उसमें एनर्जी को एक सही स्थिर करना, सही दिशा की ओर ले जाना और उन चीजों का स्थिर समाधान के रूप में उस चीज को देखा जाता है, जिसे हम वैदिक रेमेडी कहते हैं। अब वह उपाय क्या हो सकते हैं, क्योंकि फ्लैट में वह एक निश्चित स्थान पर बना होता है, तब हमें क्या करना है? पुराने घर में भी वह एक अपने आप में एक आकार पहले से, अब हम क्या कर सकते हैं? देखिए, ऐसी स्थितियों में हमारे लिए कुछ उपाय बच जाते हैं। वैसे मैंने आपको वास्तु के चैप्टर में, आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं, आपको बहुत डीपली एज ए स्टूडेंट आपको समझा है, आप उसको समझ सकते हैं, आप उसका लाभ ले सकते हैं, क्योंकि हर दिशा का एक अपना स्वामित्व होता है। वास्तु के अकॉर्डिंग और ग्रह स्थितियों के हिसाब से दिशाओं के दिग्पाल कहे जाते हैं, जो वैदिक पूजा में बताए जाते हैं। आपने देखा होगा, कोई आपने स्पीच या कोई कार्यक्रम हमारा अगर देखा हो वास्तु से रिलेटेड या वास्तु शांति से रिलेटेड, तो उसमें हमने शायद आपको ये बात कई बार बताई है। अगर लगातार आप हमारे कार्यक्रम को देखते हैं तो आप इस बात को समझ रहे होंगे, क्योंकि दिशाओं की अधिपति के हिसाब से ही वहां उस चीज का स्थान सुनिश्चित किया जाता है। अगर हमारा किचन, उदाहरण के लिए हमारा मंदिर अगर एक विशिष्ट सही स्थान पर नहीं है, जैसे कि मैं आपको बताऊं कि हमें मंदिर के लिए उपयुक्त स्थान पूरब माना जाता है या फिर ईशान माना जाता है, लेकिन हमारा मंदिर तो ईशान में भी नहीं पड़ रहा है, पूरब में भी नहीं पड़ रहा है, तो क्या करें? तो हम उत्तर की दिशा, क्योंकि अस्तुत्तरश्याम दिशि देवतात्मा, वह देवताओं की आत्मा मानी जाती है भाई, इसलिए वह स्थान भी हमारे लिए उपयुक्त हो सकता है। अगर यहाँ भी नहीं है तो फिर हम कहाँ करें? तो सेकंड बेस्ट के रूप में हम ऐसे कुछ स्थानों को चिन्हित कर सकते हैं। इसी प्रकार से आपका किचन है, सीढ़ियां हैं, इन सब बातों को भी देखा जा सकता है। अब आप समझ गए होंगे कि मैं आपको दिशाओं के अनुसार ये सब बातें कैसे बताने जा रहा था। लेकिन अगर फिर भी अनुकूल नहीं बैठते हैं तब हमें क्या करना चाहिए? देखिए, वास्तु की अनुकूलता के लिए, वास्तु की प्रसन्नता के लिए, वास्तु कौन है? वो भगवान शिव के अंश है, आपको मालूम है पहले से।
अब हमें भगवान वास्तु का एक विशिष्ट वैदिक पद्धति से उनका अर्चन करना चाहिए, उनका पूजन करना चाहिए, वास्तु शांति करनी चाहिए, क्योंकि उस घर में भूमि पूजन विधि विधान से हुआ नहीं हुआ आपको पता नहीं है, इसकी चौखट समय पर रखी गई है या नहीं रखी गई आपको नहीं पता, इसकी छत ढलाई का जो मुहूर्त था वो उस पर हुआ है या नहीं हुआ वो भी आपको नहीं पता, क्योंकि आपने उस मकान को बनाया नहीं है। तब ऐसी स्थिति में आप क्या करें, ऐसे फ्लैट में आप क्या करें, वहां पर आप वैदिक पद्धति से वास्तु शांति करवा सकते हैं। नवग्रह शांति, पितृ शांति आदि के साथ जब आप वो कार्यक्रम करते हैं, वहां की एनर्जी को आप बढ़ाते हैं, तो वह नकारात्मक ऊर्जाओं को वहां से निकाल करके एक सकारात्मक प्रभाव को वहां पर सुचारू रूप से व्यवस्थित करता है। तब वह मकान आपके लिए शुभ नहीं, विशिष्ट शुभ हो जाता है। तो यह वैदिक रेमेडियां, यह वैदिक समाधान है। किसी चीज को तोड़ना फोड़ना हमारे सनातन पद्धति का हिस्सा नहीं हो सकता है। हमारे यहाँ जोड़ने की परंपरा है, ना कि तोड़ने की। इसलिए संक्षिप्त सरल समाधान की ओर बढ़िए, ना कि अंधविश्वास की ओर। किसी चीज को लटकाने मात्र से दोष समाप्त नहीं होता है। तो आशा करता हूं बात आपको समझ में आ गई होगी। इसलिए अपने घर को तोड़े फोड़े नहीं, जो बना रखा है उसको जोड़ कर रखें, उसको संजो कर रखें और उसके लिए कुछ अन्यत्र अन्य उपायों को आप विचार करें। तो बने रहें, फिलहाल हमें दीजिए इजाजत। धन्यवाद।